Hello everyone and welcome back to my channel Campus Darshan. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं assignments के बारे में। तो मैं पहले एक चीज़ क्लियर कर देती हूँ कि जैसे पहले ट्वेल्थ में मार्क्स मिल गए थे ना, प्रैक्टिकल में थर्टी में से थर्टी सबको, चाहे कैसा भी परफॉर्म किया हो, आ, यहाँ ऐसा नहीं होगा। कॉलेज में इंटरनल मार्क्स बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं, वो जो आपके ट्वेंटी फाइव मार्क्स टीचर्स के हाथ में होते हैं एंड वो इतनी आसानी से नहीं मिलते। मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स को एटीन, नाइनटीन, सेवनटीन इतने मिलते हैं अगर वो एवरेज परफॉर्म कर रहे हैं तो। ट्वेंटी थ्री तक, ट्वेंटी टू तक भी जो टॉपर स्टूडेंट्स होते हैं वो जा पाते हैं। उसका रीज़न क्या है, वो है assignments एंड उनकी परफॉर्मेंस। इस बार अटेंडेंस के मार्क्स नहीं हैं एज यू ऑल नो, तो आप assignments पे अच्छा फोकस करके थोड़ा सा अपना बकल अप करके अच्छा परफॉर्म कर सकते हो इंटरनल्स में। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आप अपने माइंड में रख सकते हो while making your first assignment. तो जी चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो assignment वो कितना सीरियस है, कितना इम्पोर्टेंट है, वो चीज़ पता चल जाती है टीचर्स के उसे बताने के तरीके से कि अगर कोई टीचर उसे सीरियसनेस के साथ बता रहा है, समझा रहा है कि हाँ इस डेट पे देना है, एंड ना assignment की जो ड्यू डेट होती है ना वो टीचर के ऊपर डिपेंड करती है। कोई कोई टीचर उसे लेकर स्ट्रिक्ट होते हैं, आपको वो चीज़ पता चल जाएगी, एंड कुछ टीचर्स थोड़ा सा आपके बारे में सोचते हैं, कुछ टीचर्स लीनियंट होते हैं, but due date is important. अभी आप फ्रेशर्स हो तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि किसी भी एक छोटी सी डायरी अपने पास बना लो, मैंने भी बना रखी है, उसमें लिखते रहो कि ये assignment इस डेट तक देना है, ये assignment इस डेट तक देना है। साथ में आगे उस assignment के बारे में शॉर्ट में कि वर्ड लिमिट आपकी कितनी है एंड क्वेश्चन क्या है, आ, वो आप लिख सकते हो ताकि आपके वो माइंड में रहे कि हाँ इस डेट तक हमें assignment देना है। अब जो डेट हो लेट सबमिशन मत करना, अवॉइड करना assignment को लेट सबमिट करने से, क्योंकि एक तो फिर आप ना नज़रों में आ जाते हो, आपको स्पेशली पॉइंट आउट किया जाता है एंड आपका जो assignment है वो स्पेशली पढ़ा जाता है अगर आप सबसे लेट सबमिट करते हो तो। एंड वो कोई स्टूडेंट नहीं चाहता क्योंकि सबके assignment में कहीं ना कहीं कोई ना कोई कमी रह ही जाती है। सो assignment को टाइम पर सबमिट करो, इन चीज़ों का थोड़ा सा ध्यान रखो एंड आप एक डायरी बना सकते हो छोटी जिसमें आप ये चीज़ें लिख रहे हो। तो नेक्स्ट बात कर लेते हैं कुछ डिटेल्स के बारे में। तो आपको ड्यू डेट और वर्ड लिमिट पे एंड क्वेश्चन क्या है वो क्लियरली पता होना चाहिए। कहीं भी कंफ्यूजन है तो उसी टाइम आप अपने टीचर्स से तभी पूछ सकते हैं। देन आपका क्या स्टेप होगा, जब आपके पास ये सारी चीज़ें क्लियर होंगी तो आपको एक बार जो क्वेश्चन है उसे अच्छे से समझना है कि हाँ इस क्वेश्चन में हमसे एक्सपेक्ट क्या किया जा रहा है, कि टीचर्स की एक्सपेक्टेशंस क्या है।
अगर वो चाहते हैं कि आप किसी एक टॉपिक को डिटेल्ड बताओ या फिर उसका ओवरव्यू दो तो वो चीज़ आपको देखनी है। आपको एक प्लान बनाना है कि जैसे एक तो इंट्रो होता है, लास्ट में होता है कंक्लूज़न, ये दोनों चीज़ें तो फिक्स्ड हैं, बट बीच में जो आपके पैराग्राफ्स हैं वो किस वे में स्ट्रक्चर होने वाले हैं। आपके assignments में अगर किसी चीज़ के टाइप्स हैं तो आपको टाइप्स की हेडिंग डालनी है, एडवांटेजेस हैं, डिसएडवांटेजेस हैं तो वो चीज़ें डालनी है। तो आपको एक प्लान बनाना है अपने टॉपिक के अकॉर्डिंग। तो ये हो जाता है आपका सेकंड स्टेप एंड ये एक माइंड मैप की तरह आप बना सकते हो। फिर जब आपके पास एक प्लान तैयार हो जाएगा तब आपको करनी है रिसर्च। अब एक चीज़, आ, एक तो कॉपी पेस्ट मत करना, आपका फर्स्ट assignment है वो अच्छा नहीं लगता। टीचर्स को पता होता है कौन सी लाइन नेट पे है एंड कौन सी लाइन कहाँ पर है, इतनी नॉलेज तो यार उन्हें भी है पढ़ाते पढ़ाते। तो जो आपको पहली वेबसाइट मिले ना उसी से ही मत छापना। आ, कोशिश करो कि अगर आपके पास टाइम है एंड आपका इंटरेस्ट है तो ज़्यादा से ज़्यादा सोर्सेज से इंफॉर्मेशन को गैदर कर पाओ। बुक्स का यूज़ कर सकते हो आप, न्यूज़पेपर्स का यूज़ कर सकते हो, जर्नल्स का यूज़ कर सकते हो। It depends on your topic और आपका सब्जेक्ट क्या है उसके ऊपर डिपेंड करता है, बट आपको नेट पे भी बहुत सारे सोर्सेज मिल जाएंगे। तो विकीपीडिया पे जो सबसे पहला जो मिले ना उसे मत कॉपी करना प्लीज़। एंड हाँ, ऐसा होता है कि एक दोस्त ने बना लिया assignment तो उसमें से कॉपी कर लो या उसी का ही दे दो, तो मत करना ऐसे, कई बार फंस जाते हैं बहुत बुरा। और अगर आपको बाय चांस करना पड़ रहा है, बिल्कुल भी टाइम नहीं बचा, तो चेंजेस ज़रूर करने हैं। तो अब आपने रिसर्च कर ली है, अब उसके बाद देख लेते हैं कि लिखना कैसे है। तो पहले तो हमारी ए फोर शीट्स पे चलते थे, फाइल्स वगैरह बनती थी, बट अब तो ऑनलाइन क्लासेस हैं तो आप वर्ड पे बना रहे होगे, गूगल डॉक पे बना रहे होगे, ऐसे बना रहे होगे। तो यार उसमें ना आपका जो फ़ॉन्ट साइज़ है एंड जो आपका फ़ॉन्ट है वो मैटर करता है, उससे पता चल जाता है। एक आपने अलाइन कौन सा कर रखा है, मैं तो वो वाला करती हूँ, उसका एग्जैक्ट नेम मुझे अभी याद नहीं आ रहा, तो वो मुझे अच्छा लगता है assignment में। एंड अगर मैं बात करूँ तो अगर आप रेलेवेंट इमेजेस को ऐड कर पा रहे हो तो वो काफ़ी अच्छा एक प्लस पॉइंट होता है, क्योंकि ना नॉर्मल टेक्स्ट थोड़ा सा बोरिंग हो जाता है टीचर्स के लिए भी एंड सभी के लिए बोरिंग हो ही जाता है। हाँ, आप जो इम्पोर्टेंट लाइंस हैं, इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं, उन्हें हाईलाइट कर सकते हो, वो एक अच्छी चीज़ लगती है assignment में। साथ में अगर मैं बात करूँ तो ज़्यादा लॉन्ग सेंटेंसेस को अवॉइड करना, कोशिश करना कि वो एक लंबा सेंटेंस की जगह आप दो जो हैं वो शॉर्ट शॉर्ट बना रहे हो तो वो पढ़ने में थोड़े से इजी रहते हैं। एंड आप एक बार उसे चेक ज़रूर करोगे कि जो चीज़ आपने सोची थी वही है या नहीं है। स्पेलिंग मिस्टेक, ग्रामेटिकल मिस्टेक्स, ये एरर्स जो हैं वो सबसे हो जाते हैं। अब माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पे अगर आप बनाते हो तो उसमें रेड लाइन आ जाती है नीचे, अगर आपने कोई एरर किया है तो, स्पेलिंग मिस्टेक की है तो, बट आप उस पर भी ठीक से रिलाई नहीं कर सकते, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि आपने वो स्पेलिंग तो ठीक लिखी है बट वो वर्ड जो है वो गल वहाँ पे नहीं आना चाहिए, उस वर्ड का वहाँ पे कोई मीनिंग नहीं है, तो ये चीज़ देखना।
एंड कॉपी पेस्ट अवॉइड करना जितना हो सके, अगर टाइम है तो खुद से करो। So yeah that's it for today's video. आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। लास्ट में जब आपने assignment अपना सबमिट कर दिया तो आपने इतनी मेहनत करी है, आप ऑब्वियसली टीचर्स से फीडबैक मांग सकते हो कि वो आपके assignment पे आपको पर्सनल फीडबैक दें कि कौन से पॉइंट्स आपने मिस आउट कर दिए। एंड बहुत सारे टॉपिक्स ना assignments के ऐसे होते हैं जो आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होते हैं, तो आप उन assignments को संभाल के रख सकते हो एग्ज़ाम्स के लिए भी। So yeah that's it for today's video. अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी या नहीं लगी हमें फीडबैक में ज़रूर बताना। एंड अगर आपने चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर देना। Thank you.